हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel S S study में। तो दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे Simplification, जो कि एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों, Simplification को समझने के लिए सबसे पहले हमको वी बोर्ड मास को समझना होगा। किसको दोस्तों? वी बोर्ड मास को। तो इसके आ-, इसके आधार पर ही Simplification के क्वेश्चन सॉल्व होते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों वी बोर्ड मास है, इसमें वी का मतलब होता है वेनिकुलम, वेनिकुलम बार। क्या होता है दोस्तों? वेनिकुलम बार। दोस्तों क्वेश्चन में ये कुछ इस तरह से दिखाई देता है। दूसरा है दोस्तों बी, बी यानी कि ब्रैकेट। दोस्तों इसको हिंदी में कोष्टक कहते हैं। दोस्तों सबसे पहले इस वाले कोष्टक को जो कोष्टक को जो सबसे छोटा कोष्टक होता है, दूसरा होता है मंझला कोष्टक, दूसरे नंबर पे इसको सॉल्व किया जाता है, और तीसरा होता है सबसे बड़ा कोष्टक, और तीसरे नंबर पे इसको सॉल्व किया जाता है। दोस्तों यह है ब्रैकेट। तीसरा है ओ, ओ का मतलब होता है ऑफ यानी कि का। दोस्तों ये इसका इस्तेमाल होता है जैसे कि, हम्म, साठ का बीस परसेंट, सौ का पचास परसेंट, तो इस तरह से इसका यूज होता है। अगला है दोस्तों डी, जिसका मतलब होता है डिवाइड, जिसका मतलब होता है डिवाइड यानी कि भाग देना। अगला है एम, एम का मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन गुणन, मल्टीप्लिकेशन गुणन। ए, ए का मतलब होता है ऐड यानी कि जोड़ना, जोड़, और एस का मतलब होता है सब्ट्रैक्ट यानी कि बाकी करना। तो दोस्तों ये सभी क्वेश्चन इस सीरीज में ही सॉल्व होते हैं। जैसे जो दोस्तों क्वेश्चन में आ गया, पहले वेनिकुलम आएगा तो सबसे पहले वेनिकुलम सोल्व करना होगा, उसके बाद में ब्रैकेट, उसके बाद में ऑफ, फिर डिवाइड, फिर मल्टीप्लिकेशन, फिर ऐड और सब्ट्रैक्ट। तो दोस्तों एक दूसरे के, अ, विपरीत भी हो सकते हैं। तो चलिए दोस्तों इनको क्वेश्चन के द्वारा समझ, समझते हैं। पहला क्वेश्चन दोस्तों सिक्सटीन डिवाइडेड बाई फोर यानी सोलह का भाग चार में, और ऑफ टू प्लस वन बराबर क्वेश्चन वाचक। तो दोस्तों इस क्वेश्चन को पहले आप खुद सॉल्व कीजिए, उसके बाद में इसका सॉल्यूशन देखिए। तो दोस्तों इसको सॉल्व करते हैं अपन। तो दोस्तों जैसे कि वी बोर्ड मास के नियम में दिया हुआ है, सबसे पहले अपन ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों टू प्लस वन है, तो इसको सबसे पहले सॉल्व करेंगे तो टू प्लस वन का हो जाएगा थ्री। इसके बाद ऑफ को सॉल्व करेंगे। दोस्तों वी बोर्ड मास के नियम के अनुसार सबसे पहले ब्रैकेट को, उसके बाद में ऑफ को। तो ऑफ को सॉल्व करने के लिए यहाँ पे फोर आ जाएगा और बस डिवाइडेड बाई सिक्सटीन यहाँ पे रहेगा ही। तो दोस्तों फोर का मल्टीप्लाई थ्री में करेंगे तो चार तिया बारह और इधर सिक्सटीन रहेगा। <clears throat> तो दोस्तों ये हो जाएगा सिक्सटीन डिवाइड बाई ट्वेल्व, दोनों को भाग देंगे तो चार तिया बारह, चार चौको सोलह और चार तिया बारह, तो इसका आंसर आ जाएगा फोर बटे थ्री, पहला नंबर का। ओके दोस्तों, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है sixteen divided by four multiply two plus one equal to question वाचक। दोस्तों ये क्वेश्चन और ये क्वेश्चन देखिए एक बार, बिल्कुल सेम है, बिल्कुल सेम है, लेकिन इनको करने का तरीका अलग अलग है और इनके आंसर भी अलग अलग है वी बोर्ड के नियम के अनुसार, वी बोर्ड मास के नियम के अनुसार। तो देखिए दोस्तों इसके अंदर ऑफ लगा हुआ है और इसके अंदर मल्टीप्लाई है। तो दोस्तों देखते हैं, सबसे पहले ब्रैकेट सोल्व होगा इसमें भी, तो two plus one equal to three हो जाएगा। लेकिन दोस्तों उसके अंदर ऑफ था और इसके अंदर मल्टीप्लाई है। दोस्तों वी बोर्ड मास के नियम के अनुसार ऑफ पहले सोल्व होता है और मल्टीप्लाई बाद में। दोस्तों इसके अंदर पहले डिवाइड सोल्व होगा क्योंकि वी बोर्ड वी बोर्ड मास के नियम के अनुसार। तो चार चौको सोलह हो जाएगा, चार चौको सोलह मल्टीप्लाई, ओके दोस्तों, और चार तीन बारह, इसका आंसर आ जाएगा बारह। अरे यार सिक्सटीन बटे फोर होगा तो चार तीन चार चौको सोलह, ये चार यहाँ से आया और four into three equal to twelve, ये इसका आंसर आ जाएगा। ओके दोस्तों, तो दोस्तों इन दोनों क्वेश्चन को एक बार वापस समझते हैं। देखिए जैसे दोस्तों नियम है वी बोर्ड मास का, दोस्तों वी इसके अंदर है नहीं, पहले अपना आएगा ब्रैकेट। तो दोस्तों यहाँ पे अपन ने पहले ब्रैकेट सोल्व किया और यहाँ पे भी अपन ने पहले ब्रैकेट सोल्व किया। इसके बाद में ऑफ, दोस्तों ऑफ इसके अंदर था ओनली, इसलिए इसका मल्टीप्लाई इसके अंदर हुआ, तो फोर का मल्टीप्लाई थ्री में हुआ, इसलिए ट्वेल्व आ गया। अगला है, लेकिन दोस्तों इसमें ऑफ नहीं था, इसमें फिर डिवाइड था, तो डिवाइड पहले सोल्व होगा, यहाँ पे डिवाइड बाद में सोल्व हुआ क्योंकि पहले ऑफ था इसलिए बाद, बाद में डिवाइड सोल्व हुआ। यहाँ पे पहले डिवाइड है तो पहले डिवाइड सोल्व होगा, तो fourteen upon four equal to four आ गया। और अगला है एम, फिर इसके बाद होगा मल्टीप्लाई, तो four multiply by three equal to twelve, इसलिए इसका आंसर ट्वेल्व आया। ओके दोस्तों अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है eighteen divided by eighteen of two bracket five divide by bracket eighteen divide by six bracket close plus twelve divide by six. Okay तो दोस्तों इसको आप पहले खुद सोल्व कीजिए, उसके बाद में ये वीडियो देखिए। तो इसको सोल्व करते हैं। एटीन का एटीन, दोस्तों सबसे पहले क्या सोल्व होगा, इनके ब्रैकेट सोल्व होंगे, सबसे छोटे ब्रैकेट। ओके दोस्तों, तो सिक्स को एटीन में डिवाइड करेंगे तो छः तिया बारह, छः, छः तिया अट्ठारह, तीन आ जाएगा, और प्लस का प्लस, और छः दूनी बारह। ओके दोस्तों, यहाँ से इनको उतार लिया। इसके बाद है दोस्तों ये भी इस वाले ब्रैकेट में पैक है और यहाँ पे फाइव है। दोस्तों ये दोनों प्लस होंगे तो फाइव आ जाएगा, और फाइव डिवाइडेड बाई फाइव होगा तो इसका आंसर आपके आएगा एक आएगा। अब एटीन ऑफ टू है, इसका मतलब है ये इससे पहले मल्टीप्लाई होगा <clears throat> तो अठारह दूना छत्तीस, और छत्तीस ये इसका मल्टीप्लाई यहाँ पे एटीन का एटीन आ जाएगा। इसके बाद में दोस्तों eighteen divided by thirty six equal to one upon two इसका आंसर होगा। ओके दोस्तों, तो इसका आंसर होगा ए। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, तो दोस्तों इस क्वेश्चन को आप पहले खुद सॉल्व कीजिए। तो दोस्तों अब इसमें वी बो, वी बोर्ड मास के सारे नियम लग जाएंगे। जैसे देखते हैं ये इसके ऊपर बार आ रहा है, क्या आ रहा है दोस्तों बार। तो सबसे पहले ये सॉल्व होगा, उसके बाद ये सॉल्व होंगे। तो पहले बार सॉल्व करते हैं। फोर्टीन प्लस इलेवन, चौदह प्लस ग्यारह बराबर हो जाएगा पच्चीस, और पच्चीस यहाँ पे डिवाइडेड है पच्चीस से ही, तो इससे ये कट जाएगा तो यहाँ पे एक आ जाएगा। ओके दोस्तों, फिर फिफ्टीन मल्टीप्लाई बाई थ्री यानी कि पंद्रह गुणा तीन, पंद्रह तीन है पैंतालीस, और पैंतालीस में से एक चल जाएगा तो चौवालीस, और ये एटी एट ऐसे के ऐसे एज इट इज उतर जाएगा। तो eighty eight by forty four equal to two आ जाएगा। ओके दोस्तों, तो इसका आंसर हो जाएगा ये। याद रखिएगा दोस्तों वी बोर्ड मास, तो वी का यूज यहाँ पे हो रहा है, क्या है दोस्तों वेनिकुलम बार का यूज यहाँ पे हो रहा है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है वन बाई फोर। तो दोस्तों इनको सबको प्लस करना है, तो, तो दोस्तों इसके अंदर है one by four, one by four. दोस्तों इसको बोलते हैं हर, इसको बोलते हैं अंश। और दोस्तों जब, जब हर बराबर हो तो उसे तुल्यांक भिन्न कहते हैं। जैसे दोस्तों इस क्वेश्चन में सभी हर बराबर हैं, जैसे नीचे की संख्या है फोर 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 फोर, तो, तो सभी बराबर है ना, तो इनको नीचे अपन पहले लिख देंगे फोर। दोस्तों आधार समान होने पर आधार सेम आएगा, इसके आंसर का आधार सेम आएगा, और एक दो तीन चार ये चारों के चारों जुड़ जाएंगे, तो यहाँ पे आ जाएगा चार, और ये इससे ये कट जाएगा तो यहाँ पे आ जाएगा एक। आ गया दोस्तों। जैसे दोस्तों अपन एक बटे चार का मतलब होता है, जैसे एक बटे चार है यानी चार का एक हिस्सा, यानी चार में से एक इसमें से गिना जाता है। दोस्तों चार में से एक गिना जाएगा तो इसके चार टुकड़े हो जाएंगे, एक प्लस एक प्लस एक प्लस एक, इस तरह से इसके चार टुकड़े हो जाएंगे, जिस तरह से ये क्वेश्चन आया है। तो इसके अनुसार चार बटे चार बराबर एक इसका आंसर होगा।
तो दोस्तों अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों। दोस्तों इनके अंदर भी वो पहले की तरह ही सोल्व होगा। दोस्तों इनका जो हर है इनको अपन समान करने की कोशिश करेंगे, समान करने की कोशिश करेंगे। दोस्तों अपना पहले वाला मेथड था उसमें एलसीएम लेके अपन किया करते थे, लेकिन इसमें एलसीएम के द्वारा नहीं करेंगे। जैसे दोस्तों पहले एलसीएम लेके देखते हैं इनको एक बार। जैसे आठ, चार और बारह है, नॉर्मली दो से इनका डिवाइड करेंगे तो दो चौक को आठ, दो दूनी चार और दो छः बारह, फिर दो से करेंगे दो दूनी चार, दो एकम दो, दो तीन छः, और इस तरह से इनको मल्टीप्लाई करेंगे तीन दूनी छः, छः दूनी बारह और बारह दूनी चौबीस। तो इनका चौबीस क्या जाएगा दोस्तों एलसीएम। तो यहाँ पे अपन रखते हैं ट्वेंटी फोर, चौबीस। अब इस एट का मल्टीप्लाई इसमें कितनी बार होगा, तो आठ दिया चौबीस, तीन बार होगा। तो दोस्तों आठ में तीन बार मल्टीप्लाई होगा, यहाँ से तीन बार, तो ऊपर भी अपन तीन में ही तीन बार ही मल्टीप्लाई कर देंगे। ओके दोस्तों, इसी तरह से इसके अंदर होगा। इसके अंदर देखें छः चौका चौबीस होता है, तो यहाँ पे छः से मल्टीप्लाई होगा तो ये भी छः से मल्टीप्लाई हो जाएगा। इसी तरह से बारह दूना चौबीस होता है, दो से मल्टीप्लाई ये होगा तो ये भी दो से मल्टीप्लाई हो जाएगा। इस तरह से दोस्तों इन सबों के बेस समान हो जाएंगे, इन सबों के हर समान हो जाएंगे। तो इन सबों का हर हो जाएगा ट्वेंटी फोर, जैसे आठ तीन चौबीस, छः चौका चौबीस और बारह दूना चौबीस। ओके दोस्तों, अब इनको देखते हैं, तीन तीन नौ, पाँच छक्का तीस और सात दूनी चौदह। इन तीनों को जोड़ेंगे दोस्तों, इन तीनों को जोड़ने पर आएगा fifty three upon twenty four, ये आपका आंसर, ये डी। ओके दोस्तों, समझ में आ गया ना। इसको ये कितनी बार जाएगा ट्वेंटी फोर में, कितनी बार, तीन बार, चार का छः बार और बारह का दो बार। इस तरह से इनका सबों का बेस समान हो गया, इनका सबों का हर समान हो गया, और हर समान होने के बाद ऊपर की संख्या अपन जोड़ देंगे। इस तरह से इसका आंसर आ जाएगा। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, सेवन्थ पे। तो दोस्तों ये जो क्वेश्चन है इसमें अलग प्रकार का कॉन्सेप्ट लगेगा। दोस्तों ये जो क्वेश्चन है ये मिश्रित भिन्न के क्वेश्चन है, मिश्रित भिन्न के, और इन मिश्रित भिन्न को अपन पहले साधारण भिन्न में बदलते हैं। तो देखते हैं कैसे बदलेंगे। जैसे चार सहित एक बटा दो है तो चार प्लस एक बटा दो, इसकी ही खुली हुई फॉर्म है दोस्तों ये, चार प्लस एक बटा दो, फिर प्लस तीन प्लस एक बटा चार, फिर divide by two plus three बटा four divide by four by five. Okay दोस्तों, तो इसका मतलब है दोस्तों ये चार इसमें मल्टीप्लाई होगा, चार इसमें मल्टीप्लाई होगा और ये इसमें जुड़ जाएगा। ओके दोस्तों, तो चार दूनी आठ और इसमें जुड़ेगा तो ये नौ बटा दो, नौ बटा दो प्लस चार तिया बारह, ये इसमें जुड़ जाएगा तो तेरह बटा चार डिवाइड बाई पाँच दूनी दस प्लस तीन यानी कि तेरह बटा पाँच और ये चार बटा पाँच यहाँ पे आ जाएगा एज इट इज. तो अब देखते हैं दोस्तों, सबसे पहले वी बोर्ड मास नियम के अनुसार डिवाइड सोल्व होगा। तो सबसे पहले ये दोनों सोल्व होंगे। दोस्तों इसका एक कॉन्सेप्ट समझिए, जैसे ये तेरह बटा चार डिवाइड बाई तेरह बटा पाँच है, तो दोस्तों ये तेरह बटा पाँच ऐसे आएगा। नियम के अनुसार ये इसके पास जाके मल्टीप्लाई होगा और ये इसके पास जाके, तो ये आ जाएगा तेरह मल्टीप्लाई बाई फाइव अपॉन चार मल्टीप्लाई तेरह। तो दोस्तों यहाँ पे क्या हुआ, ये दोनों यहाँ से एक्सचेंज हो गए। अब इस वाली को हटा दो, ये ओनली समझाने के लिए था, अगली बार ध्यान रखना। इन दोनों को अपन ऊपर नीचे कर देंगे, जैसे पाँच ऊपर गया और तेरह नीचे आया, तो पाँच ऊपर आ गया, तेरह नीचे आ गया, और इस भाग का चिन्ह गुणा में बदल गया, तो ये वाली फॉर्म इसके अंदर अप्लाई हो गई। ओके दोस्तों, अब देखते हैं नौ बटे दो प्लस तेरह बटे चार, ये फॉर्म आ जाएगी पाँच बटे तेरह और चार बटे पाँच। दोस्तों इस तेरह से ये तेरह कट जाएगा, इस पाँच से ये पाँच कट जाएगा और ये चार से ये चार कट जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो इसके अंदर क्या आंसर आएगा, अगले बचेगा नौ बटे दो। ओके दोस्तों, नौ बटा दो और इन सबों का प्लस एक भी रहेगा। ओके दोस्तों, तो ये हो जाएगा ग्यारह बटा दो इसका आंसर। तो ग्यारह बटा दो देखते हैं कौन से ऑप्शन में है, नॉट और नन ऑफ दीज, इसका आंसर आएगा नन ऑफ दीज. ग्यारह बटा दो एक में भी नहीं है दोस्तों, तो इसका आंसर हो जाएगा नन ऑफ दीज. तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। दोस्तों ये क्वेश्चन आप करना आपके प्रैक्टिस के लिए, ये क्वेश्चन आप करना, ये बिल्कुल इसकी तरह होगा। ओके दोस्तों, बी बोर्ड मास का नियम लगाना इसके अंदर, ये नियम लगाना, ये जरूर सोल्व हो जाएगा इससे और इसका आंसर भी आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो दोस्तों ये है नाइन्थ क्वेश्चन। तो इसमें सिंपली दोस्तों आपको प्लस करना है, लेकिन दोस्तों एग्जाम में जो क्वेश्चन आते हैं ना, ये इसके आंसर तो सभी निकाल सकते हैं, लेकिन ये ओनली टाइम वेस्ट करने वाले क्वेश्चन होते हैं ये। तो दोस्तों आप जैसे ये सेवन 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 है, फिर ये सेवन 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 ऐसे, फिर इनका आप आंसर निकालोगे तो इस तरह से इसका आंसर आएगा एट सिक्स थ्री एट। लेकिन ये मेथड बहुत पुराना हो चुका है, इस तरह से अपन को नहीं करना। अब देखते हैं दोस्तों नया मेथड क्या होगा इसका। दोस्तों ये संख्या है चार, तो अपन लिखेंगे पहले चार, ये है तीन, ये दो और ये एक। दोस्तों इस चार का मल्टीप्लाई इस पहली संख्या में करेंगे तो सात चौक अट्ठाईस का आठ, दो कैरी किया, सात इक्कीस, फिर वापस पहली संख्या में मल्टीप्लाई करें, सात इक्कीस और दो तेईस, फिर दो आ गया, फिर दो का मल्टीप्लाई सात में, सात दूनी चौदह और दो सोलह, फिर एक गया, और फिर एक का मल्टीप्लाई इसमें और ये सात और एक आठ। तो इसका आंसर ये देखिए दोस्तों, बिल्कुल सेम ये आंसर आ गया। इस तरह से दोस्तों इसको याद करना है। अगला क्वेश्चन फिर से इसी तरह का क्वेश्चन वापस देखते हैं एक बार। दोस्तों इसके अंदर है पाँच, इसमें है चार, फिर तीन, फिर दो, फिर एक। फिर इधर से शुरू करते हैं अपन, पहली संख्या में मल्टीप्लाई, पाँच चौका बीस, कैरी किया दो, फिर चार चौका सोलह और दो अट्ठारह, फिर चार तीन चौक बारह और एक तेरह। ओके दोस्तों, फिर चार दूनी आठ और एक नौ और चार एकम चार, तो इसका आंसर आ गया। ओके दोस्तों, हम्म, ये रहा इसका आंसर। ठीक है, और दोस्तों ये क्वेश्चन आपकी प्रैक्टिस के लिए है, इसको प्रैक्टिस करना और कमेंट बॉक्स में कमेंट करना इसका आंसर। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो दोस्तों ये जो क्वेश्चन है ये पहले वाले से बिल्कुल थोड़ा सा अलग है, बिल्कुल थोड़ा सा मामूली सा। दोस्तों उस क्वेश्चन में अपन ने इधर से स्टार्ट किया था, इसमें अपन इधर से स्टार्ट करेंगे और ये पॉइंट के आगे जितनी भी संख्या है ना ओनली इनको गिनेंगे। तो ये है चार, ये तीन, ये दो, ये एक। देखिए दोस्तों पॉइंट के आगे जितनी संख्या इसमें चार है, ये तीन है, ये दो है और ये एक है। लेकिन मल्टीप्लाई दोस्तों इधर से स्टार्ट होगा, इधर से इधर से स्टार्ट होगा। तो दोस्तों एक का मल्टीप्लाई करते हैं पहले अपन पाँच में, तो पाँच एकम पाँच, फिर पाँच, फिर दो का मल्टीप्लाई करते हैं पाँच में, तो पाँच दूनी दस, फिर एक कैरी किया तो तीन पंजो पंद्रह और एक सोलह, फिर यहाँ से लगी एक और पाँच चौका बीस और एक इक्कीस। ठीक है दोस्तों, इक्कीस। लेकिन अब इसमें ध्यान रखना दोस्तों, पॉइंट कहाँ लगेगा, ये जो बड़ी ही बड़ी संख्या है ना, इसमें जितनी संख्या के बाद पॉइंट है उसी में इसमें भी उसी तरह से होगा। जैसे एक दो तीन चार, चार के बाद पॉइंट है तो एक दो तीन चार, ये लग जाएगा पॉइंट और ये हो जाएगा आपका आंसर। ओके दोस्तों, ये आंसर होगा नन ऑफ दीज, ये रहा। ओके दोस्तों, इधर से स्टार्ट करना है, पॉइंट में इधर से और विदाउट पॉइंट में इधर से। ओके दोस्तों, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
दोस्तों ये क्वेश्चन है ना, ये पहले वाले क्वेश्चन का मिक्स क्वेश्चन है। तो देखते हैं किस तरह से मिक्स है ये। तो दोस्तों ये जो इनके जो फ्रैक्शन है, ये जो भिन्न है, इनको पहले अपन अलग लिखेंगे। जैसे एक बटा आठ प्लस सात बटा आठ प्लस पाँच बटा आठ प्लस तीन बटा आठ। दोस्तों इन सबों के हर समान है। देखिए आठ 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 है सबों के अंदर। तो हमने पहले ही बताया था हर समान पर होने पर हर नीचे सेम आ जाएगा और ऊपर ऊपर की संख्याएँ जुड़ जाएँगी। तो एक और सात आठ, आठ और पाँच और तीन सोलह। ओके दोस्तों, तो आठ दूनी सोलह, ये तो इसका दो आ गया। और एक सौ तैंतीस कितनी बार है? एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार। ओके दोस्तों, तो एक सौ तैंतीस मल्टीप्लाई बाई फोर। ठीक है दोस्तों, इसका आंसर आएगा तेरह सौ बत्तीस। जैसे चार ती बारह, चार ती बारह और तेरह, चार ती बारह और एक तेरह, और ये दो प्लस दो जाएगा तो इसका आंसर आएगा तेरह सौ चौंतीस। तो ये होगा इसका आंसर। तो दोस्तों Simplification का ये पार्ट वन है। तो ये जो Simplification क्वेश्चन है, हर टाइप के क्वेश्चन हम आपको अगली वीडियो में कराएँगे। तो ये वीडियो कैसी लगी इसके बारे में कमेंट कीजिए, और जो क्वेश्चन मैंने आपको दिए हैं उसके आंसर भी आप कमेंट में की कमेंट में बताइए। और अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।